सो गाइस जिस अपडेट का इंतजार था brightcom group की तरफ से, वो अपडेट अभी आ चुका है brightcom group की तरफ से। जी हाँ गाइस, अभी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का एक बहुत बड़ा ऐलान हो चुका है, यानी कि अभी री अपॉइंटमेंट किया जाएगा डॉक्टर सुरभि सिन्हा को as an additional director in the category of non executive independent director. जी हाँ गाइस, अभी इसी अपडेट का इंतजार कर रहा था brightcom group का बहुत सारा शेयर होल्डर। मगर आज के दिन हम लोग बात करेंगे ये जो डॉक्टर सुरभि सिन्हा है वो काम क्या करते थे इससे पहले, उसके साथ ही साथ उनका क्वालिफिकेशन कैसा है, सब कुछ आज के इस वीडियो में बात करूंगा। उसके साथ ही साथ गाइस अभी अगले दिन क्या अपर सर्किट लग सकता है, उसके साथ ही साथ गाइस अगर ये शेयर में गिरावट होता है तो फिर कहाँ पे सपोर्ट अभी आ रहा है टेक्निकल एनालिसिस के द्वारा, तो अभी हम लोग फाइंड करने की कोशिश करेंगे। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना एंड ऑल्सो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। brightcom group की तरफ से जितना भी नया और फ्रेश लेटेस्ट अपडेट आएगा वो सबसे पहले हमारा द्वारा आपको सबसे पहले पता चल जाएगा। तो यहाँ पे गाइस आप देख ही सकते हो कि डॉक्टर सुरभि सिन्हा को अभी additional director of non executive independent director पद में अभी जो ऐलान कर दिया है वो अभी उनको नियुक्त किया जाएगा। वो अभी नियुक्त होगा पाँच साल के लिए। आप देख ही सकते हो कि पाँच साल के लिए यानी कि 2028 तक अभी इनका जो पोजीशन है वो अभी आ, हो सकता है। और अभी फिलहाल के लिए गाइस ये जो पोजीशन है वो एग्जीक्यूट नहीं हुआ है क्योंकि अभी शेयर होल्डर्स का अप्रूवल चाहिए। अगर शेयर होल्डर्स ने इसको अप्रूवल कर देता है तो उसके बाद अभी री अपॉइंटमेंट किया जा सकता है डॉक्टर सुरभि सिन्हा को। अभी हम लोग बात कर लेते हैं कि डॉक्टर सुरभि सिन्हा का क्वालिफिकेशन कैसा है, तो आप इनको देख ही सकते हो। ये रहा उनका पिक्चर एक। और डॉक्टर सुरभि सिन्हा पीएचडी किया था मैथमेटिक्स में, जो कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी कि आईआईटी खड़गपुर से उन्होंने एक अच्छा खासा मैथमेटिकल डिग्री हासिल किया है, जो कि पीएचडी किया है उन्होंने। उसके साथ ही साथ डॉक्टर सुरभि सिन्हा रिसर्च स्टार्ट किया था उनका research assistant at the council of scientific and industrial research यानी कि आईएसआर में उन्होंने एक रिसर्च असिस्टेंट के पद में काम किया था, वो किया था 1992 के अंदर। उसके साथ ही साथ उन, उन्होंने एक प्रोजेक्ट भी एसोसिएट किया था डिपार्टमेंट ऑफ मैथमेटिक्स यानी कि आईआईटी खड़गपुर से सात साल पहले। उनका जो क्वालिफिकेशन है वो बहुत ही बढ़िया है। अभी पीएचडी किया है खड़गपुर से, आईआईटी से, और इसका जो अभी क्वालिफिकेशन है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। और उसके साथ ही साथ एमएससी मैथमेटिक्स में भी उनका बहुत सारा एक क्वालिफिकेशन है। तो अभी देखते हैं कि शेयर होल्डर्स ने क्या करता है। अगर शेयर होल्डर्स इनको फिर से अप्रूवल दे देता है तो फिलहाल के लिए गाइस।
इनका जो लोअर सर्किट लग रहा है तो हो सकता है कि लोअर सर्किट लगना बंद हो जाए। अगर लगता भी है तो उतना ज़्यादा सेलिंग प्रेशर नहीं आएगा। तो आप यहाँ पे थोड़ा सा गौर कीजिए, मार्केट जब गिर रहा था brightcom group के साथ ही साथ एक अच्छा खासा गिरावट भी हमको देखने को मिला है। उसके साथ ही साथ आप देखिए कि किस तरह से वॉल्यूम का इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है और इसी लेवल का आसपास वॉल्यूम ने एक अच्छा खासा एक वॉल्यूम देखने को मिला है। आप देख सकते हो ये हम लोग अभी वीकली चार्ट पैटर्न के अंदर है और वीकली के अंदर अभी हमको जो वॉल्यूम देखने को मिला है ट्वेंटी सेवेंथ मार्च को वो मिला था 305 मिलियन का वॉल्यूम देखने को मिला है। और अभी करंटली अगर हम लोग वॉल्यूम का ग्राफ को देखें तो वॉल्यूम का ग्राफ जो है वो धीरे धीरे करके गिर रहा है। उसके साथ ही साथ गाइस अभी हमको एक बहुत बड़ा अपडेट निकल के आ रहा है brightcom group का जो मैनेजमेंट टीम है उनसे, वो अभी रिपॉइंटमेंट होने जा रहा है। तो अभी फिलहाल के लिए जो लगता है टेक्निकल एनालिसिस के द्वारा कि फाइव रुपीज़ का ये जो लेवल है आपको दिख रहा है, ये जो एग्जैक्ट लेवल है ये लेवल एक अच्छा खासा सपोर्ट के तौर पर एक्ट कर सकता है। तो यहाँ पे गाइस फाइव रुपीज़ का आसपास एक बहुत ही बढ़िया सपोर्ट दिख रहा है टेक्निकल एनालिसिस की तरफ से, मगर कोई भी सपोर्ट कम नहीं करता है। जब ये इस तरह से अगर कोई भी शेयर के अंदर गिरावट होता है ना तो तब कोई भी सपोर्ट काम नहीं करता है, मगर फिर भी टेक्निकल एनालिसिस जो कह रहा है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अभी भी फिलहाल के लिए forty to forty five to fifty percentage का आसपास गिरावट हो सकता है। तो अभी के लिए कोई भी आ, जो फ्रेश बाइंग नहीं करना है, जिनके पास भी ये शेयर होल्डिंग में अवेलेबल है तो उनको तो अभी फ़िलहाल के लिए होल्ड ही करना चाहिए। और अभी फ़िलहाल के लिए सेलिंग जो है, सेलिंग प्रेशर थोड़ा सा कम हो जाएगा, क्योंकि अभी ये जो अपडेट निकल के आ रहा है वो थोड़ा सा पॉजिटिव अपडेट भी है। तो अभी देखते हैं कि क्या होता है, मगर फिलहाल के लिए सेलिंग प्रेशर तो रहेगा, कोई भी लोग बाइंग नहीं करना है। और फिलहाल के लिए आपको नज़र में रखना होगा। अगर आपको सेलिंग करना है तो आप सेल कर सकते हो, क्योंकि फंडामेंटली ये शेयर बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। तो अगर आपको ये मौका मिल रहा है थोड़ा सा सेल करने का तो फिर आप इसी लेवल का आसपास निकल सकते हो। अगर यहाँ पे आप नहीं निकलते हो और फिर से अगर बहुत बड़ा ख़राब खबर निकल के आ जाता है तो फिर फिर से लोअर सर्किल लग सकता है और उसके बाद आपको सेल करने का मौका ही नहीं मिलेगा, क्योंकि अभी बहुत सारे एनालिसिस ये भी कह रहा है कि टू रुपीज़ के आसपास भी यहाँ पे आ सकता है। तो फिलहाल के लिए ये जो रेजिस्टेंस था जो कि फाइव रुपीज़ का आसपास पहले रेजिस्टेंस था वो आ, हो सकता है कि सपोर्ट के तौर पर एक्ट भी कर सकता है। आ, उसके साथ ही साथ एक ट्रेन लाइन भी मेरे को दिख रहा है यहाँ पे, मैं आपको दिखा देता हूँ। इसी लेवल का आसपास एक, सॉरी घंटा है।
सो गाइस यहाँ पे मेरे को एक ट्रेन लाइन भी दिख रहा है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो लेवल है इस लेवल का आसपास ट्रेन लाइन का भी थोड़ा सा सपोर्ट यहाँ पे दिख रहा है। तो हो सकता है कि मार्केट इसी लेवल का आसपास थोड़ा सा रुक जाए। ये जो लेवल है फाइव रुपीज़ का आसपास ये लेवल आके रुकता है, तो हो सकता है कि यहाँ पे रुक जाए। तो फिलहाल के लिए अगर आपको सेल करने का मौका मिल रहा है ऊपर के लेवल का आसपास ये न्यूज़ के चलते, तो फिर आप सेल कर सकते हो, नहीं तो फिर टेक्निकल एनालिसिस भी कह रहा है कि और ज़्यादा गिरावट फिफ्टी परसेंट इसका आसपास गिरावट इसी शेयर के अंदर हो सकता है। तो फिलहाल के लिए आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। आगे आने वाले दिनों में brightcom group की तरफ से जितना भी खबर आएगा वो मैं आपको शेयर कर दूंगा। So thank you so much for watching this.
हाँ, एकदम गलती कर दिया।
brightcom group अब तो पांच पांच परसेंट के लोअर सर्किट लगे चले जा रहे हैं। वो सेबी का शोकॉज नोटिस सामने आ गया है।
हाँ।
आशीष अब तो निकलने के मौके भी नहीं दे रहा।
हाँ।
आशीष सर क्या करूं?
स्क्रीन पे करीब पांच करोड़ शेयर के सेलर हैं आशीष इस स्टॉक में। तब आप और ज्यादातर रिटेल निवेशक ही हैं जो स्टॉक में ट्रैप हो गए हैं और क्योंकि कंपनी ने बहुत बड़े बड़े नंबर्स दिखाए पिछले कुछ समय से अपने प्रॉफिटेबिलिटी के, पर at the same time management में अपनी होल्डिंग ओपन मार्केट में काफी सेल भी की है, तो जिसके चलते ये सेबी का एक्शन भी देखने को मिला है। तो मेरी सलाह रहेगी मैम कि जब भी आपको पहला मौका मिले इस स्टॉक में से निकल जाने का, तो आप बिल्कुल निकल जाएं। इसको आपको लॉस बुक करना ही पड़ेगा, इसमें कोई चॉइस नहीं है, क्योंकि अब कंपनी में ये जो सेबी की इंक्वायरी आया है, जो फिक्टिशियस नंबर्स की बात हो रही है, तो इसके बाद ये स्टॉक में दोबारा से तो कोई बाइंग, बड़ी बाइंग आती दिखाई देती नहीं है। तो आप भी क्यू में लग के इस स्टॉक को बेचने की कोशिश कीजिए डेली सुबह सवा नौ बजे, और जब बिक जाए तब इसकी बजाय आप, मेरा मानना है कि दो स्टॉक मैं आपको सजेस्ट करता हूं जो आप बाय कर सकते हैं। पहला स्टॉक रहेगा बैंक ऑफ महाराष्ट्र, जो लोअर प्राइस रेंज में है, इस स्टॉक पे आप बिल्कुल बाय कर सकते हैं और तीन साल आपको नजरिया रखना पड़ेगा। आ, मेरा मानना है तीन साल में ये आपका यदि दस बारह रुपए में भी सेल हो जाता है तो इसमें अच्छा पोटेंशियल मुझे नजर आता है अट्ठाईस रुपए के लेवल। ऐसे ही दूसरा स्टॉक जो इसी रेंज में वो है ट्राइडेंट लिमिटेड, जिसको इकतीस रुपए अभी चल रहा है। आ, इस स्टॉक पे भी आप बाइंग करके अगले तीन साल का लक्ष्य इस स्टॉक का भी मेरा करीब साठ रुपए का रहेगा। तो इन दोनों में से कोई भी स्टॉक आप बाय कर सकते हैं, बट इस आ, भी जो brightcom है।